तस्वीरें गोहला चीका की हैं जहां आईसी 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 आई बैंक से बैंक मित्र गोरब ने 9,80,000 रुपे निकाल लिये थे और जैसे ही पैसों से भरा बैग लेकर गोरब गाड़ी में रखने लगे तबी दो बाइक सवार बदमाशों ने गोरब के हांथ से पैसों से भरा बैग छीन लिया और कैथल की तरफ फरार हो गए पीडित गोरब की माने तो दोनों आरोफी स्प्लेंडर बाइक पर सवार थे और काला हैलमेट पहने हुए थे गटना के बक्त उसे कुछ समझ नहीं आया और वो कुछ कर पाता इससे पहले ही आरोफी केज रफ्तार से बाइक चलाकर निकल गई गोरब ने पूरे मामले की सूचना पुलिस को दे दी है मैं जैसे डेली एटियम के लिए कैस लेने आता हूं आज दो तरी चुची बदर से मैं कैस आज दस लाकर पर निकल वाया जैसे बैंक से बाह लिगला गाड़ी में बैठने लगा तो उसे आथ से बैंक से लिए बाग जो लोग भागे थे किस तरह की बाइक पे थे किस स्कूटर पे थे किस चीज़ में थे बाइक तो ब्लैक अली से प्लैंटे थे लेगिन कपड़े का मुझे को अंताजा नहीं है अब है तो पुलीस के अपनी कारवरी करें जनकारी के मुताबिक गौरब एटियम में नगदी की डालने के लिए बैंक से पैसे लाते हैं और आज भी वो इसी लिए पैसा लेकर जा रहे थे गटना इस्थल पर पहुंचे एसपी लोकेंदर सिंग ने जल्द से जल्द मामले की जाच कर आरोपियों को गरफतार करने का आश्वासन दिया है कि यह की टीम है और जो ताने के टीम है बीस्थल आप मोके पर हैं मैंने भी यह पर मुआयना किया है तो सभी पहली से पुलिक जाच कर रही है तो लग रहा है कि लूट वाकि हुई है बैराल पुलिस ने पीडित गौरब की शिकायत पर दोनों अग्याद बदमाशों पर केश दर्ज कर लिया है और आजपास लागे CCTV कैमरे खंगाले जा रहे हैं ताकि दोनों की पहचान हो सके पुलिस की हाथ अब तक हुई जाच में कुछ सबूर जरूर लगे हैं देखना होगा कि जाच में कितने काम आते हैं गोला चीका से कपेल पंजाब केज़ी टीवी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकान को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ध